जय श्री कृष्ण। आज मैं आपके लिए ओंकारे के आठे अर्थात radha ashtami ki katha लेकर आई हूँ। भाद्र मास की शुक्ल पक्षमी को की अष्टमी को राधा अष्टमी कहते हैं और जो लोग ओंकारे के आठे का व्रत करना चाहते हैं वे इसी दिन ओंकारे के आठे का व्रत करते हैं, इसलिए इसे ओंकारे की आठे भी कहा जाता है। यह व्रत अपने पूर्व जन्म के पापों से मुक्ति पाने के लिए और संतान सुख पाने के लिए किया जाता है। यह व्रत 9 वर्ष तक किया जाता है, पर ब्राह्मण समाज में इस व्रत को 8 वर्ष तक करते हैं। इस दिन मिट्टी के शिवजी-पार्वतीजी, कुकड़ माकड़ और माकड़ के 8 बच्चे बनाकर उनकी पूजा की जाती है। पूजा करने वाली महिला या बालिका पूजा के पूजा कंप्लीट होने के बाद, कथा सुनने के बाद एक नारियल कलपती है जो हर साल एक अलग-अलग व्यक्ति को दिया जाता है। जैसे एक साल मंदिर में रखा जाएगा, एक बार पुजारी को दिया जाएगा, फिर खेलते हुए बच्चे को, कन्या को और भानेज को, इस तरह अंत वाले साल वो देवर को देती हैगी। अंत में इस व्रत का उजमना करते हैं, 8वें या 9वें वर्ष जो भी जैसे करेगा वैसे। उजमने में एक जोड़ कपड़े जेन्ट्स के रखे जाते हैं, चांदी का ओंकारा बनाया जाता है और वो ब्राह्मण या देवर को खाना खिलाकर दिया जाता है। इस तरह से यह व्रत किया जाता है। आइए देखें onkare ke athe या radha ashtami ki katha. दो बहनें थी, कुकड़ और माकड़। माकड़ तो खूब गरीब थी और कुकड़ खूब अमीर थी, पर माकड़ क्या है, शिव पार्वती जी की खूब बड़ी भक्त थी, दिन रात शिव जी के भजन गाती रहती थी। उसके 8 बच्चे थे और कुकड़ के कोई भी बच्चा नहीं था। कुकड़ के बच्चे पैदा होते और पैदा होते ही मर जाते थे। तो कुकड़ खूब चिढ़ती थी माकड़ से, क्योंकि ये ना माकड़ के पास पैसा नहीं था, पर फिर भी उसके घर में उसके बच्चों के कारण चहल पहल रहती थी, खूब खुशी रहती थी। तो उससे उसके बच्चों की खुशी नहीं देखी जाती थी कुकड़ से। तो एक दिन उसने सोचा कि क्यों नहीं मैं माकड़ के बच्चे भी मार दूं। तो उसने क्या किया, अपने घर पे जहर के लड्डू बनाए, ने लड्डू बनाए और उनमें जहर मिला दिया और दासी के हाथों माकड़ के घर पहुंचा दिए और दासी से कह दिया कि कहना कि मासी ने बच्चों के लिए लड्डू भिजवाए हैं। अब जब दासी माकड़ के घर पहुंचती तो माकड़ घर के कार्य कर रही होती, पूजा पाठ वगैरह। तो उसने दासी से कह दिया कि ले भाई छीके में रख के और चले जा। तो दासी ने छीके में रख दिए और वो चले गई। अब बच्चे खेल के आए। अब 8 बच्चे थे तो काम भी खूब सारा रहता था और गरीब भी थी तो उसके नौकर चाकर भी नहीं थे। तो वो खाना मांगने लगे और वो काम कर रही थी। तो उसने कहा बच्चों से कि वो मासी ने तुम्हारे लिए लड्डू भेजे, छीके पे रखे तो निकाल के खा लो। तो बच्चों ने वो लड्डू निकाले और खा लिए।
पर चूंकि माकड़ तो शिव पार्वती की भक्त थी तो भगवान की कृपा से उसके बच्चों को तो कुछ नहीं हुआ, उसके तो वो लड्डू भी अच्छे हो गए, उनका जहर खत्म हो गया और उसके बच्चे तो वैसे के वैसे ही। कुकड़ ने अगले दिन दासी से कहा कि जब माकड़ के घर जा तो और देख क्या कि मेरी बहन और उसके बच्चे कैसे हैं, क्योंकि उसने जहर के लड्डू भिजवाए थे तो उसको लग रहा था अब तो उसके बच्चे मर जाएंगे। पर जब दासी माकड़ के घर पहुंची तो वहां तो बच्चे खेल रहे हैं। तो दासी जब कुकड़ को ये जाके बताती है तो कुकड़ और चिढ़ जाती कि मैंने तो जहर के लड्डू भेजे, तो क्या इसने या तो लड्डू नहीं खिलाए बच्चों को, या फिर इसके बच्चे ऐसे कैसे हैं जो जहर खा के भी जिंदा हैं। तो अब की बार वो क्या करती गी कि बच्चों को मारने के लिए जहरीले सांप बिच्छू वगैरह एक पिटारे में बंद कर देती हैगी और है ना दासी से कहती कि जाके और यानी माकड़ के जा और जाके देना और कहना कि मासी ने बच्चों के लिए खिलौने भिजवाए। अब जब दासी माकड़ के घर पहुंची तो माकड़ रुई कात रही थी और रुई काटते वक्त एक नियम होता है कि रुई का यदि सूत टूट जाए तो जब तक वो सूत जुड़ता नहीं उठते नहीं हैंगे तो, और रुई काट रही है तो वो बार बार उठेगी तो उसके वो खराब हो जाएगा। तो उसने दासी से कहा कि रख दे भाई वहाँ पे, मैं तो रुई काट रही हूँ। तो जब बच्चे बाहर से आए खेल के तो वो वापस वही, अब बहुत सारे बच्चे तो जिद करने लगे। तो माकड़ ने बच्चों से कहा कि लो पिटारी में मासी ने तुम्हारे लिए खिलौने भेजे तो उनसे खेलो चलो। तो बच्चों ने पिटारी में हाथ डाला तो तो सारे सांप बिच्छू जो भी जहरीले जानवर थे वो सब चकरी भंवरे हाथी घोड़े ऐसे खिलौनों में बदल गए और बच्चे तो खुशी खुशी उन खिलौनों से खेलने लग गए। अब कुकड़ ने दासी से दूसरे दिन फिर से कहा कि जा पता करके आ तो कि माकड़ के घर के क्या हाल है। तो दासी ने देखा तो बच्चे तो खेल रहे हैं और माकड़ अपने काम में लग रही है। कुकड़ जब ये सुनती तो वो और ज्यादा गुस्सा होती है और ज्यादा चिड़चिड़ाती है कि मैं इतने जहरीले लड्डू भेज रही हूँ, जहरीले कीड़े मकोड़े भेज रही हूँ, इसके यहाँ सांप बिच्छू भेज रही हूँ, इसके तो कोई तरीका काम नहीं कर रहा, इसके बच्चे ऐसी कौन सी संजीवनी बूटी खा के आए जो इसके बच्चे मरते ही नहीं है। तो उसने माकड़ के बच्चों को मारने के लिए आदमी भेजे, मतलब हत्यारे, जिनसे कहा कि भाई तुम इनकी हत्या करके और मुझे इनकी मुंडी काट के ला कर दो। उसने यानी उन आदमियों से कहा कि माकड़ के बच्चों की मुंडी काट के लाना। अब कुकड़ के आदमी बच्चों को लेके गए जंगल में, वहाँ मार के उनके धड़ तो जंगल में छोड़ दी और उनकी मुंडी काट के लाके कुकड़ को दे दी। अब कुकड़ संतुष्ट हो गई कि अब बच्चों की मुंडी मेरे पास है तो अब बच्चे कैसे जीवित होंगे। और वो क्या करती है, उनकी मुंडी अपने पैर के नीचे रख के और बैठ जाती ताकि कोई ले जा भी नहीं सके। अब इधर क्या होता है, शिवजी पार्वती जी पृथ्वी भ्रमण के लिए निकलते हैं। तो रास्ते में पार्वती जी देखती कि आठ बच्चे एक साथ पड़े हुए और उनके केवल धड़ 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 पड़े हुए और उनकी मुंडी गायब है। तो पार्वती जी इनको देखते ही शिव जी से कहती कि कि कोई इन बच्चों को मार के पटक गया, कैसे छोटे छोटे से सुंदर से बच्चे हैं, इनकी माँ कितनी दुखी हो रही होगी सारे बच्चों के वियोग में और कितना विलाप कर रही होगी, क्यों नहीं हम इन बच्चों को जीवित कर दें। तो शिवजी पार्वती जी से कहते कि ये तो पृथ्वी है, यहाँ तो हमको ऐसी कई चीजें दिखेगी, आप हर बार ऐसे करोगे तो कैसे चलेगा, सबको अपने कर्मों के फल भुगतने पड़ते। पर पार्वती जी तो हट करने लग गई कि आप यदि ऐसा नहीं करो तो मैं तो आगे ही नहीं बढ़ूं। तो शिव जी तैयार होते पार्वती जी की बात पे, तो दोनों रूप बदल के कुकड़ के घर जाते। शिव जी तो साधु बनते और पार्वती जी बिल्ली बनती है। अब शिव जी वहां जाके भिक्षा मांगते हैं, तो दासी भिक्षा देने आती तो शिव जी मना कर देते कि मैं तो दासी से भिक्षा नहीं लेता हूँ, यदि मालकिन भिक्षा दे तो ठीक है, नहीं तो मैं तो श्राप दे दूंगा। तो कुकड़ चिढ़ते चिढ़ते आती भिक्षा देने के लिए, वो उठती गई तो चिढ़ती हुई उठती है और भिक्षा देने आती। इतने में जो बिल्ली बनी हुई पार्वती जी थी वो कुकड़ के रूप में जाती है और वो सारी मुंडिया मुंह में दबा के और भाग आती है। फिर शिव जी उन मुंडियों को धड़ से लगा के उन पे, उन बच्चों पे अपने कमंडल से जल छिड़कते हैं तो बच्चे जीवित हो जाते हैं। अब पार्वती जी उन बच्चों को उठा के कहती कि तुम कितनी देर से यहाँ जंगल में सो रहे हो, जाओ तुम्हारे घर पे तुम्हारी माँ इंतजार कर रही होगी। क्योंकि वो पार्वती जी जानती कि इनकी माँ शिव जी की, पार्वती जी की बहुत बड़ी भगत भी है, तो वैसे भी उनसे अपने भक्त का दुख नहीं देखा जाता भगवान से, तो इसलिए वो पार्वती जी उनसे कहती कि घर जाओ, तुम्हारी माँ तुम्हारा इंतजार कर रही होगी। अब घर पहुंचने पे माँ भी घबरा तो रही थी, तो पूछती बेटा इतनी देर से कहाँ थे? तो बच्चे बोले हमें तो नहीं मालूम, हम तो जंगल में कैसे पहुंचे, पर हम वहाँ सो गए थे, तो हम तो वहां से हमको कोई ने उठा के भेजा तो हम तो यहाँ आ गए। अब दूसरे दिन कुकड़ फिर दासी को कहती है, माकड़ के घर भेजती कि जा देख क्या अब माकड़ की क्या हालत है, अब तो वो खूब रो रही होगी, बिलख रही होगी अपने बच्चों की, बच्चे नहीं है तो उनके वियोग में। तो दासी वहां जाके देखती है तो माकड़ तो अपने बच्चों के साथ खाना खा रही होती है। तो ये जैसे ही दासी जाके कुकड़ को ये समाचार देती तो कुकड़ और चिढ़ जाती है। अब क्या होता है कि कुछ दिन बाद कुकड़ के एक मरा हुआ बच्चा पैदा होता हैगा। तो कुकड़ के दिमाग में एक फिर एक ऐसा बुरा विचार आता है, वो उसको पालने में सुला देती है और अपनी दासी को, नौकरानी को कहती है कि जा माकड़ को बुला के ला। वो अब उस दिन क्या होता हैगा कि ओंकारे के आठे का व्रत रहता हैगा, यानी राधा अष्टमी रहती हैगी, तो माकड़ के व्रत रहता हैगा। तो माकड़ सुबह जल्दी से स्नान करती, गीले बाल से ही वो कुकड़ के घर पहुंचती। जब कुकड़ की दासी ये समाचार लेके आती तो वो सोचती बेचारी मेरी बहन के, तो मैं जाऊं, तो वो वैसे ही गीले बालों से ही, झरझरते बालों से ही उसके घर पहुंच जाती है। अब कुकड़ ने माकड़ से कहा, क्योंकि माकड़ जैसे ही वहां पहुंचती तो वो कुकड़ को आवाज लगाती, तो कुकड़ कहती कि मैं अभी अंदर हूँ और बच्चा वहीं पालने में लेटा हुआ है, तो तुम बच्चे को ध्यान रखो और उसको खिलाओ।
और तो माकड़ जैसे ही पालने में झुकती बच्चे को उठाने के लिए तो उसके गीले बालों से पानी टपकता और वो बच्चे के ऊपर गिरता है तो वो बच्चा रोने लग जाता है। और बच्चे के रोने की आवाज़ सुनते ही कुकड़ एकदम अंदर से बाहर आती हैगी और बच्चे को जीवित देखती है तो उसको समझ में आ जाता है। तो माकड़ से खूब अपने पश्चाताप और ग्लानि से भर के और माफ़ी मांगती, माकड़ से कहती मैंने तो मेरा बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ तो उसको इसीलिए पालने में सुलाया था कि उसका दोष तुम पे लगाना चाहती थी कि तुमने आके मेरे बच्चे को मार दिया, पर तेरे भाग्य से और तेरे व्रत के प्रभाव से और अच्छे व्यवहार से मेरा तो मरा हुआ बच्चा भी जीवित हो गया। तो वो उससे ऐसे कह कह के खूब यानी माफ़ी मांगती कि बहन मुझे माफ़ कर दे, मैंने तेरे साथ बहुत गलत गलत किया, तेरे बच्चों को मारने के खूब प्रयास किए। इस तरह से कुकड़ बहुत प्रायश्चित करती है। तो माकड़ अपनी बहन को क्षमा कर देती है और उससे कहती है चल तेरे को किसी पंडित के पास चलें, अपन तेरी पत्रिका वगैरह दिखाएं कि क्या कारण है तेरे बच्चे जीवित नहीं रहते हैं, तेरे दोष को जाने तो सही। तो वो दोनों बहनें एक विद्वान पंडित जी के पास जाती है। पंडित जी से पूछती कि कुकड़ के कोई बच्चा भी जीवित क्यों नहीं रहता हैगा। तो पंडित जी ध्यान करते हैं, कुकड़ के पिछले जन्म की कुंडली देखते हैं, यानी ध्यान करते हैं ये सारी बातें, तो बताते हैं कि है ना पिछले जन्म में तुम दोनों मुर्गियां थी और एक दिन क्या हुआ, जहाँ तुम लोग रहती थी उस बाड़े में आग लग गई। तो कुकड़ ने तो अपनी जान बचाने के लिए अपने बच्चों को ऐसे का वैसे ही आग में जलता हुआ छोड़ के और ये तो बचा अपने आप को बचाने के लिए उड़ गई और इसके बच्चों को मरने के लिए छोड़ दिया। और माकड़ ने अपने बच्चों को बचाने के लिए आग में जल गई, अपनी जान दे दी। तो इसलिए आज कुकड़ के बच्चे जीवित नहीं रहते हैं और तुम्हारे बच्चे जीवित रहते हैंगे। पर तुमने आज ओंकारे की आठे का व्रत किया था, तो इस व्रत के कारण से जैसे ही तुम्हारे गीले बालों का पानी कुकड़ के बच्चे पे गिरा तो वो जीवित हो गया। तब से ही सभी अपने बच्चे की लंबी उम्र के लिए माता आए ओंकारे के आठे का व्रत करती है। और माकड़ को देख के कुकड़ ने भी ओंकारे के आठे का व्रत चालू कर दिया और अंत में दोनों बहनों ने सुख भोग कर बच्चों का सुख भोगा और फिर मोक्ष को प्राप्त हुए। हे शिवजी पार्वती जी, जैसे माकड़ का ध्यान रखा वैसे सबको ध्यान रख जो, जैसे कुकड़ को बाद में टूटे वैसे सबको टूट जो, कथा अधूरी हो तो पूरी कर जो और पूरी हो तो मान कर जो। जय श्री कृष्ण। आपको यदि मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। आपने अभी तक यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो सके। जय श्री कृष्ण, धन्यवाद।